नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर पुरु धवन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि paralysis पेशेंट को मैं पर्सनली इतना fish intake करने के लिए क्यों बोलता हूँ। जब किसी को paralysis होता है तो हमें लगता है कि हाथ नहीं चल रहा, पैर नहीं चल रहा, बट एक्चुअल में जब किसी को paralysis होता है तो 90% चांसेस यही होते हैं कि पेशेंट के ब्रेन में नुकसान हुआ होगा। ये नुकसान क्लॉट की वजह से भी हो सकता है, ये नुकसान नस फटने की वजह से भी हो सकता है, बट नुकसान ब्रेन को ही हुआ। ब्रेन का वो हिस्सा जो हाथ पैर को चलाता था वो डैमेज हो गया, जिसकी वजह से हम अपने हाथ पैर को नहीं चला पाते। अब पेशेंट को लगता है कि हाथ पैर नहीं चल रहा, कहीं ना कहीं दिक्कत यहीं पर होगी, तो अक्सर हम बहुत सारी चीजें कर रहे होते हैं। बट हम क्या देखते हैं कि पहले छह महीने में पेशेंट को बहुत अच्छा आराम मिलता है। वो आराम क्यों मिलता है इस पर भी हम आएँगे। मगर जैसे ही छह महीने बीतते हैं ना, पेशेंट की बॉडी के अंदर इंप्रूवमेंट आनी बंद हो जाती है, चाहे वो वही ट्रीटमेंट ले रहा हो जो पहले छह महीने में लिया था, वही फिजियोथेरेपी, वही मेडिसिन, बट अब इंप्रूवमेंट नहीं आ रही होती। अगर ये जो पहले जो सिक्स मंथ्स में जो इंप्रूवमेंट आई है, अगर ये आती रहे तो पेशेंट इंप्रोवाइज होता रहेगा और धीरे धीरे एक दिन ऐसा आएगा कि पेशेंट दोबारा से चलने बोलने लायक हो जाएगा, बट ये हो नहीं पाता। तो ये हुआ क्यों था पहले इसको हम जान लेते हैं। ये इसलिए हुआ था क्योंकि ब्रेन के अंदर neuroplasticity से ब्रेन ने अपने आप को इम्प्रोवाइज किया। अब ये neuroplasticity क्या है, कैसे होती है, इसके ऊपर मैं बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, फिर भी मैं आपको इस वीडियो में थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। हमारा जो ब्रेन है, ब्रेन के अंदर डेवलपमेंट neuroplasticity की मैकेनिज्म से ही होती है। हमारे ब्रेन के अंदर बहुत सारे लाखों करोड़ों न्यूरॉन सेल्स होते हैं। जब हम पैदा होते हैं, मान लो हमारे ब्रेन के अंदर एक करोड़ सेल्स हैं न्यूरॉन्स के, तो पूरी जिंदगी में एक करोड़ एक नहीं हो पाते। मगर हम जब पैदा हुए थे तो हम तो बोल भी नहीं पाते थे, चल भी नहीं पाते थे, ढंग से खा भी नहीं पाते थे, बट फिर भी हम जैसे जैसे बड़े हुए हमारा ब्रेन डेवलप हुआ और हमने सारे काम करने शुरू किए। वीडियो हम देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, इसी की वजह से कर पा रहे हैं। बट ऐसा कैसे हो पाया कि नंबर तो बढ़े नहीं बट ब्रेन डेवलप हुआ? तो ब्रेन डेवलप होता है वो है neuroplasticity से। इसमें दो सेल्स के बीच में कितने अच्छे कनेक्शंस हैं उससे हमारा ब्रेन डेवलप होता है। अब जब हम बड़े हो जाते हैं तो ये neuroplasticity कहीं ना कहीं आकर रुक जाती, धीमी हो जाती है। और जब किसी को paralysis का अटैक पड़ता है तो पहले छह महीने में ये neuroplasticity बहुत स्पीड से ऑटोमेटिक तरीके से होती है, क्योंकि बॉडी को पता लग जाता है कि मेरे ब्रेन को नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई करने के लिए यही मैकेनिज्म बहुत स्पीड से चालू हो जाता है। और हम काफी हद तक पेशेंट में इंप्रूवमेंट देखते हैं। जो चल नहीं पा रहा था, बोल नहीं पा रहा था, चल पा रहा है, बोल पा रहा है, बट ढंग से नहीं कर पाता। तो हमने क्या करना होता है, इस neuroplasticity को ही प्रमोट करना होता है कि ये बॉडी में चलती रहे, ब्रेन में चलती रहे। अब इस neuroplasticity को बॉडी में बनाए रखने के लिए आपको अपनी बॉडी के अंदर सामान भी डालना पड़ता है। अब ये सामान हम अपनी बॉडी में डालते कैसे हैं, वो है खाने के रूप में।
अब हम खाना अगर हमने सेलेक्ट करना है कि हमने कौन सी आइटम खानी, कौन सी आइटम नहीं खानी, तो वहाँ पर सबसे बड़ी परेशानी ये होती है कि हम कोई भी चीज़ को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि ब्रेन को neuroplasticity के लिए क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, इसके पीछे कोई साइंस नहीं है। अब तक ये पता नहीं लगा कि कौन सा खाना प्रमोट करता है, कौन सा खाना प्रमोट नहीं करता। अगर मुझे पता लग जाए कि एप्पल खाने से neuroplasticity होती है तो पेशेंट को एप्पल ही खिलाऊंगा, बट उसके पीछे कोई स्टडी सॉलिड होनी चाहिए, बट ऐसी कोई स्टडी हमारे पास नहीं है। तो हमें कुछ ना कुछ ऐसा चाहिए होता है जो कंप्लीट फूड हो, जो ब्रेन को ताकत दे, मसल्स को ताकत दे और उसमें किसी भी चीज़ की कमी हमें देखने को ना मिले। और ऐसा मुझे पर्सनली देखने को मिलता है कि जो पेशेंट वेजिटेरियन होते हैं ना, उनके अंदर paralysis भी कंपैरेटिवली ज़्यादा देखने को मिलता है। उसके पीछे रीज़न जब हमने फाइंड आउट करने की कोशिश की, इतने साल हो गए, छः सात साल हो गए हम इस पर काम कर रहे हैं, तो हमें क्या रीज़न मिलता है कि विटामिन डी की कमी की वजह से जो हमारे आर्टरीज हैं, जो हमारी नसें हैं, उनकी जो वॉल होती है, जो बाहर का जो खोल होता है ना, वो सख्त हो जाता है, तो हैमरेज होने के चांसेस कंपैरेटिवली बढ़ जाते हैं एक वेजिटेरियन पेशेंट में। अब विटामिन डी को शरीर में पूरा रखने के हमारे पास दो आसान तरीके होते हैं। पहला है कि हम किसी टाइप का सप्लीमेंट लेते रहे, विटामिन डी हम बाहर से लेते रहे, आपके माइंड में भी ये आ रहा होगा। और दूसरा तरीका है कि उसके जो नेचुरल सोर्सेस है उनका इंटेक हम अपनी डाइट में बढ़ा दें। जो विटामिन डी है वो रिच होता है नॉन वेज फूड आइटम में, जैसे एग्स हो गए, fish हो गए, चिकन में थोड़ा कम होता है बट होता है, अच्छी मात्रा में होता है। तो हम क्या कहते हैं कि जितने भी पेशेंट हैं, क्योंकि मेडिसिन आप ले रहे हो, एक टाइम के बाद आपको मेडिसिन बंद करनी पड़ती है। मेडिसिन बंद करने के बाद भी आपकी डाइट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर दोबारा से आपकी बॉडी में विटामिन डी की कमी बनेगी तो दोबारा से paralysis होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो डाइट को हमें इस तरह से बदलना पड़ता है कि बॉडी में विटामिन डी और बाकी जो माइक्रो न्यूट्रिशन होता है, जिसके बारे में कोई बात नहीं करता, जिसके बारे में किसी को पता ही नहीं है बात करने के लिए, वो भी बॉडी में जाता रहे। और उसके लिए सबसे अच्छा होता है कोई एनिमल सोर्स। और एनिमल सोर्स के अंदर भी मैं fish इसलिए प्रेफर करता हूँ क्योंकि इसे डाइजेस्ट करना आसान होता है, प्रोटीन थोड़ा लाइटर होता है, वाइट मीट होता है, कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। तो इसलिए मैं पेशेंट को प्रेफर करता हूँ कि आप अपनी डाइट के अंदर fish को रखें, अगर आप fish ले सकते हैं तो। बट इंडिया में सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो लोग होते हैं, पॉपुलेशन है, वो प्योर vegetarian type की है। तो उनके लिए जो हमें सब, हम सजेस्ट करते हैं कि अगर आपको paralysis हुआ है तो अपना एक बार विटामिन डी ज़रूर चेक करवाओ। अगर विटामिन डी आपको लगता है कि नॉर्मल लिमिट से कम आ रहा है तो अपने खाने के साथ साथ उसमें थोड़ा सा आप विटामिन डी के जो सप्लीमेंट्स होते हैं उनको ऐड कीजिए, जिससे आपकी बॉडी में, आपकी मसल्स में, आपके ब्रेन में थोड़ी इंप्रूवमेंट के चांसेस बढ़ें और आपकी बॉडी अच्छे तरीके से इंप्रोवाइज करे। मगर विटामिन डी जब हम हेल्थ सप्लीमेंट लेते हैं तो उसमें सिर्फ विटामिन डी जा रहा होता है, मगर जब हम fish लेते हैं तो विटामिन डी के साथ बी ट्वेल्व भी जा रहा है, उसमें आयरन भी जा रहा है, उसमें सारे के सारे जो माइक्रो एलिमेंट्स होते हैं वो भी सारे जा रहे होते हैं, जैसे सेलेनियम है, बोरोन है, जिनको हम हेल्थ सप्लीमेंट फॉर्म में नहीं ले सकते, वो भी हमारी बॉडी में जा रहा होता है। तो उसकी एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छी होती है। और जो पेशेंट हमारे non vegetarian होते हैं उनके अंदर हम एक चीज़ और देखते हैं कि उनकी बॉडी इम्प्रोवाइज स्पीड से करती है, क्योंकि उनकी डाइट रिच होती है। तो आपने ध्यान क्या रखना है, आपने अपने विटामिन डी को पूरा रखने के लिए आपने non vegetarian diet fish पे आप फोकस कर सकते हैं अगर आप fish लेते हैं। अगर आप नहीं लेते तो विटामिन डी की जो सप्लीमेंट है अपने डाइट में ऐड कर कर जो थोड़ी बहुत कमी हम जानते हैं हम उनको पूरा कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप समझ गए होंगे कि विटामिन डी और या फिर fish हम आपको क्यों रेकमेंड करते हैं एक paralysis पेशेंट में, क्योंकि हमें पता है कि उससे इंप्रूवमेंट फास्ट हो जाती है। फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना चाहते हो, मेरे डॉक्टर्स अवेलेबल है, आप उनसे बात कीजिए, वो आपको पूरी हेल्प आउट करेंगे इस बीमारी में आपकी लड़ने में। इसी के साथ मैं आप सबसे चलने की आज्ञा चाहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।